हाई हाई यह स्टूरेंट्स वेलकम तू स्टूरेंट पॉइंट पॉइंट्स इन दिस वीडियो वी आर गोंग तो स्टूरेंट नमबर 17 क्लॉथ अवर नेसेसिटी तो अगर आप हमारे चानल पर नय है या फिर आपने इस चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और अ वीडियो को लाइक कर दीजियो चानल को सब्सक्राइब करके और नोटिविशन पर भी क्लिक कर दीजिए ओके तो आईए स्टार्ट करते हैं लेसार नमबर 17 तो can you tell observe the picture given below carefully choose the cloth you would like to have and circle there ये picture का observe कीजिए और select कीजिए कि आपके पास इस में से कौन से कपड़े है या फिर आप कौन से कपड़े पहनना चाहते है या फिर आपको कौन से पसंद है ओके ये तो आपका काम है तो आप कर लीजिएगा in the box write the total number of cloth you selected कितने कपड़े आपने से लेक के वो यहाँ पर लिखना है तो आपने जो कपड़े चूस किये है वो कपड़े आप अपने फ्रेंड के साथ से लेक कीजिए टैली कीजिए क्या उसने भी वही कपड़े चूस किया है या की है ओके फर्स वन वीच डे विल्ड्य वियर दे क्लॉथ यूह चूसर हम जो कपड़े चूने है वो कपड़े कौनसे दिन पहने जाते देखिए तो हम यहां पर बात कर ले कपड़ों की तो जो स्वेटर होते है गरम कपड़े वो हम ठंडी में पहनते हैं जो समर में हम शॉट क कपड़े पहनते हम ज्यादा तर जिस तरह के यह है यह है इस तरह के जो कपड़े Moois summer में ज्यादा पहनते है वींटर में हम गरम कपड़े पहनते है और बाकी सादारन कपड़े हम many time in a day will you change your cloth आप अपने दिन में कितनी बार चेंज करते हैं जनरली लोग एक ही बार बजलते हैं पर जब लोग बाहर से आते हैं या फिर कई बाहर जाते हैं तो फिर उन्हें जैसे आप मानने जिए कि आप सुबह उठे आपने नहाया आपने कपड़े चेंज किये आने के बाद आपने स्कूल के त्य have chosen if so write about many in the boxes तो यहाँ पर देखिए अगर आपके पास उपर दियेगे कपड़ों में से और भी अलग कपड़े हैं तो यहाँ पर आप क्या कर सकते यहाँ पर और उनके बारे में बता सकती कि आपके पास ऐसे और कितने कपड़े हैं अपर फ्रांड प्रां देखोन, आपड़े अन बारे में बसका आपनीची क्पड़े के अलावा और काउशी चीज यह जो हम पहनते हैं जश्मा पहनतेए शी पहनते हैं हेंडe land your cloth to your friends, which cloth, so, क्या तूम अपने friends से कपड़े land लेते हूं, land मतलब उधार लेना, will you land your cloth to your friends, क्या आप अपने friends से कपड़े मांगते हूं, मतलब कही बार ऐसा होता है ना, हम कही घुमने जाते हैं, तो हमें अपनी friends की dress बहुत ज़्यादा पसंद आजाती है या उसका shirt या उसका t-shirt हमें बहुत ज़्यादा पसंद आता है तो हम उसको कई बार party में पहनने के लिए हम उनके कपड़े भी use करते हैं तो ऐसा होता है कि क्या आप बताईए कि आप अपने friends से कपड़े land लेते हैं कुछ समय के लिए मांगते हो which cloth that you see in the advertisement would you like to wear कौन से कपड़े आपको पसंद है जो आप advertisement में देखते हो और वह आपको पसंद भी होते है we like to wear many different type of cloth and we wish to own them as well हमें बहुत सारे तरह के अलग-अलग कपड़े पसंद होते हैं और हम चाहते हैं कि वह कपड़े हमारे पास आ जाए हम उसे पहने तो visit people in your surrounding who often take shelter at place like railway और bus stand brick clean open ground etc discuss the following point with them and make note visit people in your surrounding आप अपने area में जाईए अपने आसपास ऐसे लोगों से मिलिए जो bus stand में रहते रेलिव सेशन में रहते हैं ओके footpath में रहते हैं खुले मैदान में रहते हैं जिनके पास रहने के लिए घर नहीं है जो ऐसे गरीब लोग है what is the total number of cloth they है उनके पास school मिला के कितने कपड़े उनसे पूछिए what do they wear in the summer summer में वो क्या पहनते हैं उनसे पूछिए what kind of cloth do they wear in winter winter में वो क्या कपड़े पहनते हैं उनसे पूछिए and what cloth do they use during the monsoon season और monsoon के समय वो किस तरह के कपड़े पहनते हैं उनसे पूछिए उन करीब लोगों से आपको यह पूछना है what do they wear function and festives कुछ उनके function festives होते तो वो कौन से कपड़े पहनते हैं how many time in a day today change their cloth और वो एक दिन में कितनी बार अपने कपड़े बदलते हैं या फिर दिनो दिन कितने कपड़े बदलते है what did you realize from activity about और उस activity से आपको क्या समझ में आता है वो मुझे comment करके जरूर बताएगा comment काफी बड़ा होगा पर जरूर मुझे बताना ऐसे लोगों से पूछना क्या आप उनकी lifestyle कैसी है विचारे कैसे कपड़े पहनते हैं आपको बता है उन्हें तो कपड़े पहनने के लिए भी नही लोग वाइल दूइंग इन माइंड यूर नीड और राइट दे नंबर अफ लॉट यू चूज इन दे बॉक्स रिपीट फिर से इसे करके देखिए कैन यू टेल एक्टिविटी मेक न्यू नोट इन यूर बूक क्या आप यह एक्टिविटी को अपने रोड बूक में लि कि आपको कपड़े किस जरुत के लिए चाहिए और आपके पास वो कितने हैं वो सब यहाँ पर लिखना है तो are your answer are your answer in the second activity the same in the first activity क्या second activity और first activity में आपके answer same थे ये वाली और ये वाली ओके after this activity we may find that the number of cloth we wish to have is rather large wanting cloth and really needing them are different thing देखिए wanting cloth and nearly needing them देखिए जो कपड़े हमें पसंद आते हैं वो जरुर नहीं कि वो सारे कपड़े हमारे पास हो हम जो कपड़े पसंद आते हैं और वो हमारी जरुरत है यह दोनों अलग अलग बात है हमें कपड़े कोन से पसंद आ रहे हमारी जरुरत क्या यह दोनों अलग अलग बात है हमारी जरुरत यह है कि हमारे body covered रहे पर आप उसके लिए किस तरह की कपड़े पहनते हो यह अलग नेसेसिटी, समझ में आ रहा है, जैसे कि आपको ठंड लग रही है, आपने स्वेटर पहना हुआ है, पर आपको वो टीशर्ट बहुत अच्छी लग रही है, और वो आपको चाहिए, तो ये जरूरत नहीं है, क्यों, क्योंकि आप तो उसे पहनेंगे नहीं, आप तो उपर से क्या पहनेंगे, स्वेटर ही पहनेंगे, समझ में आ रहा है, तो जरूरत आपको क्या चाहिए, और आपकी क्या जरूरत है, दोनों में बहुत फर्ख है, समझ में आया, सिंपल सी बात है, आपको भूक लगी है, तो आप खाना खा सकते हैं, और आपको भूक मिठाने के के लिए आपको मैगी ही चाहिए तो यह आपकी इच्छा है यह जरूरत और इच्छा यह दोनों अलग-अलग बात है वी सी मेनी एडवर्टाइजमेंट ऑन टीवी हम बहुत सारी एडवर्टाइजमेंट टीवी पर देखते हैं अट्रेट बात्रेट अपर देखते हैं और वहां पर जो कपड़ी दिखा जाते हैं वह उस पर अट्रेक्ट होते हैं तो this attraction can turn into greed और यही attraction हमारे लालच में बदल जाता है और हम परदी लालची हो जाते हैं थाकि हमें यह नहीं वो पहनना वो नहीं वो पहनना बहुत सारे कपड़े लेने इस सर से तो कपड़ों की जरुरत और कपड़ों का लालच इन दोनों पर discuss किजिए कि क्या सही है तो use your brain power Rohan and Sania have many cloths रोहन और Sania के पास बहुत सारे कपड़े but they do not wear many of them पर इनमें से वो बहुत सारे पहनते भी नहीं है now they are wondering what they should do with all these cloths पर अब वो चिंता में है कि इतने सारे कपड़े हमारे पास है इनमें से बहुत सारे कपड़े तो पहनते भी नहीं है तो अब इन कपड़ों का हम क्या करें तो help them to solve their problem उनकी problem solve क कीजिए और help कीजिए कैसे करेंगे आप हम simple से देखिए मेरे पास भी बहुत सारे कपड़े हैं तो अब बहुत सारे कपड़े ऐसे थे कुछ दिनों पहले मैंने shot out किये तो वो कपड़े में पहनता भी नहीं था तो हमारे area में क्या है एक नेकी की दिवार करके एक बना तो मैंने ऐसे ही किया मुझे जो कपड़ की जरुवत नहीं थी मैंने वो उस नेकी की दिवार में लिजा के डाल दिये वहार रग दिये और जिसी जरुवत होगी वो उसके लेकर चला गया होगा तो हम किसी गरीब की मदद कर सकते हैं for teachers for these activity visit the near center of textile industry with the student and arrange the interview with skill work there यह teachers के लि पारी जानकारी आपको देंगे यह देखिए हैंडलों मतलब यह हाथ की बुनाई होती है जिससे कपड़ा या सारिया बुनी जाती है और चर्का spinning wheel यह चर्का क्या करता है धागा बुनने में मदद करता है धागा निकालने में मदद करता है जो गांदी जी चलाते थे तो during the interview obtain information about the following point what industry is this यह industry किस चीछ की है and what is the product of this industry इस industry में कौन से product बनते है उसके बाद और क्या question पुछने आपको what raw material is used for produce this fabric मतलब धागा बनाने के लिए आप कच्चा माल कौन सा यूज करते हो कपास यूज करते हो या क्या यूज करते हो where does the raw material come from और यह कच्चा माल आप धाग raw material obtain और यह raw material जो आपको मिलता है यह किस रूप में मिलता है उसके बाद where the finished product sent for sale और यह जो product आप तयार करते हैं जैसे आपने कपास से धागा बनाया धागे से आपने कपड़ा बनाया अब इस कपड़े को आप कहा ले जाकर बेचते हो in which season are these textiles mainly used और आप यह कपड़े बन इस industry में किस तरह के work होते हैं okay so where do these workers come from और यह जो worker है आपके factory में काम करने वाले यह किस प्रकार के worker है कहा कहा मतलब किस किस तरह का काम करते हैं और यह जो worker है यह कहा से आते हैं यह भी आपको पुछना है in what way the center of textile industry change since the olden days बतलब कि किस तरह से textile industries में बदला हुआ है पूरा से मतलब नए fashion में आप किस तरह से आये हो and what problem are concentrated in these industries और इस industries को चलाते समय आप कोन सी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है तो यह सारे information आप उनसे ले सकते हो we obtain information about the textile industry center by asking the question given above now let us see example of the textile that are the facilities of Maharashtra like the petani of petan and yola, himru, shawls from aurangabad, bait sheet and bait spreads from solapur, hand loom and power loom cloth from इचल करन जी तो यह सब अलग-अलग गाव है और यहां से अलग-अलग तरह की चीजे मिलती है तो उपर सी जो information है हम question के तुरू तो collect कर लेंगे पर अभी हम पैठरी के बारे में बात करेंगे जो पैठर से आती है यola, himru और shawl जो aurangabad से आती है, bait sheet और bait spread जो तुलापूर से आता है, handle loom और power loom जो इचल करन जी से आती है इनके बारे में अब हम बात करेंगे, यह सब अलग-अलग तरह के कपड़े है जिसका use किया जाता है पहनने के लिए, you will understand this better from the map on the next page, नीचे जो map दिया है उस अब आसा नीचे समझ सकते हो, to the index of map at the textile industries that you know of but are not show here, अगर यहाँ पर कोई textile industries की बारे में आपको पता है और वो map में नहीं है तो वहाँ पर उन्हें दर्शा सकते हो, show कर सकते हो, mark them at the appropriate place on the map और उसे map पर सही जगा पर उसे show कीजिए, तो look here, यहाँ पर देखिए, cloth industry यह देखिए, हमारा महरास्टा है, तो यह cloth from इचल करंजी, इचल करंजी से cloth कहां से आता है, यह देखिए, यह निशा यह निशान हमें बताता है, cloth from इचल करंजी, okay, bed sheet from सोलापूरती है, okay, यहाँ से आती है, हिम्रू शाल्स, यह यहाँ से आती है, और रंगाबाद से, उसके बाद योला सारी यह आती है, हमें कहां से, नाशिक से और पैठन ही जो है, यह कहां से आती है, पैठन से, जो देखी यहाँ पर बहुत सारे टाइप के सारी है यहाँ पर दिख रही है आपको तो लकनव, लकनव, चिकन, कश्मीर, सिल्क, बनारसी, सिल्क, कडियाल, पितामबरी, ओचंपल्ली, उचंपल्ली उसके बाद नारायन पेट, उसके बाद है कांजीवरम, पाटोड़ा, मैसूर, मैसूर उसके सिल्क आता है यह सब अलग-अलग रखी सारी है लकनव, चिकन, कश्मीरी सिल्क, बनारसी सिल्क, कडियाल, पितामबरी, पोचंपल्ली, नारायन पेट, कांजीवरम, पाटोड़ा, मैसूर यह सब अलग-अलग सारीयों के नाम है इस साड़ी जो है भारत के अलग-अलग जगा से आयी हुई है और यह हमें क्या बताती है, डाइबर रहती है honey, घ् जैसा हमारे लोगों में डाइबर सिती है, हमारे समाज में कितनी सारी डाइबर सिती है, हम अलग-अलग तरह के लोग अलग-अलग तरह की भाशा बोलकर यहाँ पर रहते हैं, अलग-अलग तरह के खाना हमारा भी होता है, तो उस तरह से अलग-अलग तरह का पहनावा भी हमारा होता है, कपड़ा मार्केट में जाएए, अपने पैरेंट के साथ, डिसकस दो पॉइंट गिवन बिलो, और नीचे जो पॉइंट है, उसे डिसकस कीजिए, और वहाँ पे जो लोग रहेंगे, उनके साथ यह पॉइंट डिसकस कीजिए, और उसकी नोड बनाएए, पहला, लुक एड़ variety of cloth and make a list their name, सबसे पहले varieties देखिए cloth की और उनके नाम भी लिखिए, उसके अच सेकंड, which this cloth are meant only for children, for adult, for aged people, मतलब कौन से कपड़े सिर्फ बच्चों के लिए है, कौन से कपड़े adult के लिए होते हैं, कौन से कपड़े बुढे बुढे लोगों के लिए होते हैं, find out about the various type of सा सारी के बारे में बता किजिए, note down the name of place famous for their सारी, और यह सारी जैसे पैठनी, पैठनी कहां से आती है, पैठनी किस के लिए famous है, पैठनी सारी के लिए, समझ में आ रहा है, तो वैसी ही, कौन सी जगह कौन से सारी के लिए famous है, आप उसके बारे में जानकर ले सकते हैं, spot the name of the place, reason, in the name of सारी, and mark those place reason on the map given above, मतलब जिस भी छेतर के बारे में आप पता करोगे, कि भई अवरंगाबाद में कौन से प्रकार की सारीया बनती है, या पैठन में कौन से प्रकार की सारीया बनती है, पैठन किस चीज के लिए famous है, तो पैठन कहां पर है, वहां पर आपको यहा पर मार्ग भी करना होगा, math में, so, does we know that a variety of fabric and custom have come into use due to the diverse climatic condition in a different part of the country, मतलब अलग-अलग देश से, अलग-अलग देश से, क्या होता है, देखी, फिर से पढ़ते है, does we know that variety of fabric, मतलब हम यह जान, या अफिर हम यह note करके रखें, कि variety of fabric, मतलब धागों की जो, कपड़ों की, कपड़ों की जो variety है, and custom have come into us due to the diverse climate and condition, यह इसका हम use करते है, अलग-अलग climate और अलग-अलग condition में, मोटे कपड़े, पतले कपड़े, अलग-अलग condition में हम use करते है, different part of countries और यह अलग-अलग country में, अलग-अलग तरह से use किये जाते है, with the better transport facilities, they have become available in all places, और यह जो कपड़े होते है, अलग-अलग देश में, अलग-अलग जगा पर बनाया जाते है, और transportation के कारण, transportation की facility के कारण, यह सारे कपड़े हमें मिल पाते है, so this diversity in a cloth is a part of the diversity in our country, so cloth में जो diversity है, अलग-अलग जो वीबिन निताय है, यह हमारे country का ही एक part है, try this, talk to elderly people in your family or locally to obtain this information, इस information को पाने क पास के लोगों से इसे पूछ सकते है, what cloth did they wear during their childhood, जब वो बच्चपन में बच्चे थे, तो वो कौन से गबड़े पहनते थे, make a list of the cloth and the name, और उनके cloth की list बनाईए और उनके नाम भी लिखिये, okay, take the list of cloth garment shop and see which the cloth of in your list are available here, तो जो बुड़े लोग है, वो बच्पन में कौन से कपड़े पहनते थे, उसकी list बनाईए और वो list लेकर आप shop में जाईए, और पुछिए क्या आपके पास ये कपड़े मिलेंगे, find out which of cloth are not wore anymore, अब धुड़िए कि कौन से कपड़े अब यहाँ पर नहीं मिलते है, okay, तो जमाना बदलता है, fashion बदलती जाती तो पूरानी किजे हमें नहीं मिल पाती, कई बार ऐसा होता है कि पूराना fashion वापस आ जाता है, so find out the place where these cloth used to come from, so find out किजिए कि वो जगा कि ये कपड़ा कहा से आता था, find out why these cloth went out of use, और अब ये भी ढूढ़िए कि ये जो cloth है, ये अब पहना वे से बाहर की हो गया, मतलब अब वो trend में क् पहलते, so find out if there have been change in clothing due to tradition and in the course of time, कुछ चीजे ऐसी होती ही जो समय के साथ बदलती जाती है, कुछ चीजे ऐसी होती है जो tradition के साथ बदलती से लिजाती है, okay, so during the evolution of man, जैसे जैसे इनसान का evolution हुआ, evolution मतलब बदला होना, इनसान में changes होना, तो जैसे जैसे man बदलते गया, दे इनसान की पूछ घर्ती चली गई, वो पहले बिना कपड़े की घुंता था, फिर कपड़े पहनने लगा, फिर इस तरह से भी इस तरह से, आप देखो, इनसान इस तरह से सीधा खड़ा होके चलता है, और अलग-अलग तरह के इसके पहना वे, तो यह क्या हुआ, कि ये इन उसके बाड़ी में बहुत सारे बदला होते गए, one of the changes was reducing in the amount of body hair, सबसे बड़ा जो changes है, जो कम हुआ है, वो है body hair, पहले पूरे शरीर भर बाल हुआ करते थे, अब इनसान के पूरे बाड़ी में बाल नहीं है, as a result, he began to need protection from element in certain weather condition, thus arose the need for cloth, देखे, doggy, doggy कभी कपड़े पह पहले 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 पूरे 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 कम हो गया, अब डायरेक ये skin रहे गई है, तो जो भी धूप आएगी, ये skin पर पढ़ेंगी, जो भी ठंड आएगी, skin को ठंड महसूस होंगी, तो इन सभी चीजों से protect करने के लिए हम कपड़े पहनते हैं, इसलिए हमें कपड़ों की शरुरत पढ़ी है, तो we can see a variety in a cloth used through the age, तो जैसे जैसे हमारी उम्र बदलते जाती है, हम age के हिसाब से कपड़े बदलते जाते हैं, in prehistoric time, man did not wear cloth, पुरान बनाने लगा और फिर वो अपने बदन पर लपटने लगा, या फिर जो पेडों की छाल को अपने शरी में लपटने लगा, या फिर जो जानवर होते हैं, उसे मार कर उनका चमड़ा सुखा कर उनका चमड़ा वो पहनने लगा, after that, he began to hunt and use the skin of animals he killed, मतलब इनसान क्या करता थ जानवरों को मारता था और उनकी चमड़े का यूज करता था खुद को पहनने के लिए, after he learned to make yarn from material like cotton wool, उसके बाद इनसान यार्न बनाना सिखा, cotton wool, कपड़े बनाना सिखा धीरे धीरे, he began to use cotton cloth in variety of ways, और cotton के cloth का, cotton से धागे बना कर उसके अलग अलग तरह के कपड़े बनान देखा, पहले इंसान ऐसा था, अब इसके पहनावी की और इसके कपरों की प्रोसेस देखते में चलिए, तो यहाँ पर बहुत सारी हमें differences दिखाई देते हैं, always remember, nature has given us enough fulfilled everyone's need, कुदरत हमारी जरूरतों को पुरा करती है, हम सभी की जरूरतों को पुरा करती है, however, nature cannot quench man's greed, और कुदरत जो है, हमारे लालच को पुरा नहीं करती, कुदरत हमारी जरूरत को पूरी करने के लिए है, उस जरूरत को अपनी लालच बना कर पूरी मत कीजिए, man must give priority to his need and not desire only then will nature be able to take care of us all, इनसान ने सिर्फ अपनी जरूरतों को पूरी करना चाहिए, अपने लालच को न नेचर में, उसका दोश आप उपर वाले को या नेचर को नहीं देख सकते, क्योंकि उसके जिम्मेदार हम खुद होंगे, क्योंकि हम ही नेचर का बुरा यूज़ करके, गलत यूज़ करके उसे बरबात कर देगे, मुंबई was famous worldwide for the textile mills, कपड़े बनाने के industry के लिए मुंबई सबसे ज़्यादा famous है, the humid weather on the island facilities, the manufacture of long thread from making cloth, तो यहाँ पर वहाँ का जो यह है, मैतलब एरिया जो है, वो कैसा है, कि weather है, humid weather है, humid की हुए, क्योंकि चारों तरफ पुरा समंदर से गिरा, समंदर से निकलने वाली जो भाफ होती है, और लोगों भी वहाँ पर काफी सारे, तो उसके कारण moisture जो है, हमेशा humid रहता है, हवा में नमी रहती है, जिसके कारण कपड़े बनाना उनके लिए आसान हो जाता है उस weather में, that is why Mumbai become a big center for textile industry, और textile industry के लिए Mumbai सबसे बड़ा center बन चुका है, the flourishing cloth industries attract worker from all over the country who come to settle there from then on Mumbai become an important hub for financial activity in India, तो ये जो facility थी Mumbai में, जिसके environment के कारण वहाँ के कपड़ों के लिए काफी जादा सुवीधा होती थी जहाँ पर industry अच्छे कपड़े बना पाती थी उस environment के कारण, क्योंकि उस environment में नमीपन था जिससे धागा बनाने में आसान होता था, अब ये चीज चोथी वो लोगों को attract करने लगे और अलग-अलग देशों से, अलग-अलग जगह से लोग आने लगे वहाँ पर बसने लगे और वहाँ पर अपना business शुरू करने लगे जिसके कारण, अलग-अलग तरह से जो क्लाथ आते हैं, जो क्लाथ बना जाते हैं, वो अलग-अलग जगह से अलग-अलग अलग लोकल टाइम में यहाँ पर हमारे पास आते हैं, तो collect pictures of traditional cloth worth in Jammu in Kashmir, तो बताइए कि Jammu और Kashmir में, Jammu और Kashmir में किस तरह के कपड़े पहने जाते हैं, राजस्तान में, महारास्कार में, केरला में, discuss the climate of those area based on the picture, देखिए Jammu-Kashmir में बर्फ होती है, तो वहाँ पर मोटे कपड़े हमेशा पहने जाते, राजस्तान जो है, पुरा रेच से बरा हुआ है, वहाँ पर गर्मी बहुत होती है, तो वहाँ पर लोग पतले कपड़े पहनते हैं, उसके बाद रात में वहाँ पर थंडी इतनी होती है, कि लोग मोटे कपड़े पहनते हैं, तो वहाँ का जो मौसम है, कभी कश्मीर, तो क ठंडी भी है गर्मी भी है वारिज भी है केरला भी वैसे ही होता है यहां के सब के अलग-अलग क्लाइमेट है और क्लाइमेट के अकॉर्डिंग अलग-अलग करके कपड़े पहने जाते हैं ज्यादा ठंड है तो मोते कपड़े पहनेंगे ज्यादा गर्मी तो पतले कपड़े necessity तो देखिए wanting things जो चीज़े हमें चाहिए और हमें जरुवत किस चीज़ किये ये दोनों अलग-अलग बाते हैं इसे हमें समझना जरूरी है we must use things only as we need them और हमें उन चीज़ों के बारे में जानना बहुत जरूरी है जिसकी हमें जरूरत है ना कि हमारा शव several reasons in our country have a tradition of producing fabric characteristic of place several reasons in our country हमारे एक देश में अलग-अलग छेत्र ऐसे है जहाँ पर a tradition producing fabric वहाँ पर tradition है कपड़े तयार करने का तो अलग-अलग तरह के कपड़े वहाँ पर तयार किये जाते हैं we learn about the diversity in a clothing in our country with the help of map map की मदद से हमने यह सिखा कि हमारे देश में अलग-अलग diversity है कपड़ों से लेकर क्योंकि हम सभी अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं आपने देखा हूंगा साड़िया कितने प्रकार की थी तो यह सब क्या है changes है differences है diversity है जिससे हमें कपड़ों में भी diversity दिखाई देती है जैसे कि हमें diversity दिखाई देती है लोगों में diversity दिखाई देती है वैसे उनके पहनाओ में में उनके खादे में भी diversity यहाँ पर दिखाई देती है इसी के साथ यह lesson यही पर complete होता है अब आते हैं इसके हम question answer session की और lesson number 17 के question answer आपके सामने है इसका screenshot कर लीजिए यह है chapter number 17 okay take this snapshot यह question number 1 और उसके बाद फिर यह table है आप इसका भी screenshot कर लीजिए बस इस lesson में इतना ही है इससे ज़्यादा कुछ नहीं है इसके बाद lesson number 18 शुरू होता है आपको यह वीडियो जरू समझ में आ गया होगा जो भी information हमने आपको दी है इस lesson से related वह आपको समझ में आ गई होगी अगर आपको वीडियो कैसा लगा comment box में जरू बताइए वीडियो अगर अच्छा लगाते है वीडियो को लाइक करतो चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe जरू करत तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइबाए